दोस्तों, बाहर से कच्चा दिखने वाला यह फल तरबूज अंदर से लाल और रशीला मीठा होता है। गर्मियों में शरीर को ठंडक और प्यास को दूर कर देने वाला यह फल शरीर की गंदगी और बीमारियों को दूर करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। तरबूज में चौरानवे परसेंट पानी और छः परसेंट शुगर की मात्रा होती है। इसके अलावा तरबूज में protein, carbohydrate, fibre, vitamin A, C और बी सिक्स प्रचुर मात्रा में होता है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट हमें पेट के कैंसर, डायबिटीज़ और हृदय रोग जैसी खतरनाक बीमारियों से बचाने में मदद करता है। इसके अलावा यह वज़न को कम, आँखों, बालों और त्वचा के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। तरबूज के सेवन करने से गर्मियों में शरीर पर होने वाली बीमारियों का असर नहीं पड़ता है। इसमें मौजूद कार्बोहाइड्रेट, फास्फोरस, कैल्शियम, खनिज लवण खून को साफ करने के साथ कई बीमारियों के खतरे से शरीर को बचाता है। यह शरीर को शीतल करने और दिमाग को संतुष्ट करने का अच्छा फल है। दोस्तों, तरबूज खाना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इसके सभी बेनिफिट्स को जान लेते हैं। नंबर एक, वज़न घटाने में लाभदायक। अगर आप अपने बढ़ते वज़न से परेशान हैं और कम करना चाहते हैं तो आप तरबूज का सेवन करें। तरबूज में सिट्रुलाइन नामक तत्व होता है जो शरीर में फैले वसा को कम करने में मदद करता है। यह वसा की मात्रा को बढ़ोतरी देने वाले कोशिकाओं को कम करता है। तरबूज में पानी की अधिकता होने के कारण यह डाइटिंग में वजन कम करने का अच्छा स्रोत होता है। नंबर दो, कैंसर दूर करने में सहायक। पानी के अधिकतम उपयोग करने से कई बीमारियों का खात्मा हो जाता है, चाहे वह छोटी सी बीमारी हो या बड़ी से बड़ी, और तरबूज में पानी की कोई कमी नहीं होती है। इसलिए अगर आपको प्रोस्टेट कैंसर से निजात पाना है तो आप तरबूज का सेवन करें, क्योंकि तरबूज में मजबूत एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी और भी बहुत एंजाइम्स होते हैं जो कैंसर का कारण माने जाने वाले मुक्त कण के गठन से निपटने में मदद करता है। नंबर तीन, प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाए। तरबूज में मौजूद विटामिन ए और विटामिन सी सेहत के लिए कभी लाभदायक होते हैं। विटामिन सी की मात्रा होने से यह हमारे शरीर के प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है। साथ ही विटामिन ए होने के नाते आंखों को स्वस्थ और नज़र में तीखा बनता है। नंबर चार, शरीर को हाइड्रेट रखता है। अब जब तरबूज में 94 परसेंट पानी होता है तो यह शरीर में तरल पदार्थों की पूर्ति तो करेगा ही, जिससे शरीर हाइड्रेट रहता है। इसमें मौजूद सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम शरीर एवं त्वचा को हाइड्रेट रखने मदद करते हैं। जितना ज़्यादा पानी पियोगे, शरीर को निरोगी पाओगे। नंबर पाँच, आँखों के लिए फ़ायदेमंद। अगर आप नियमित रूप से तरबूज का सेवन करेंगे तो अपनी आंखों को स्वस्थ और नज़र में ज़्यादा पाओगे, क्योंकि तरबूज में मौजूद बीटा कैरोटीन और विटामिन ए आंखों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं।
इस फल के सेवन करने से आप रतौंधी और मोतियाबिंद जैसे रोगों से बच सकते हो। नंबर छः, दिल को मजबूत रखे। दिल तभी स्वस्थ और फिट रहता है जब उसमें सही तरह से शुद्ध खून का संचार होता है। तरबूज में पोटेशियम नामक पोषक तत्व खून को साफ और सही तरीके से प्रवाह में मदद करता है, जिससे दिल स्वस्थ और बिना किसी घबराहट के चलता है। इससे आपको किसी भी प्रकार की डर नहीं रहती है। नंबर सात, तरबूज का रस। गुर्दे रखे स्वस्थ। आज के समय में पेशाब न होने की समस्या बहुत से लोगों में बनी हुई है, जिसका प्रमुख कारण पानी का अभाव है। इसलिए अगर आप अपने गुर्दों को स्वस्थ बनाना चाहते हैं तो तरबूज का सेवन करें। यह शरीर से हानिकारक विषाक्त पदार्थों को बाहर निकलने में मदद करता है और लिवर को स्वच्छ साथ ही साथ गुर्दों को उत्तेजित करने में मदद करता है। यह पेशाब में हो रही कोई भी समस्या को दूर कर देता है। नंबर आठ, उच्च रक्तचाप के लिए तरबूज में पोटेशियम, मैग्नीशियम और एमिनो एसिड प्रचुर मात्रा में होता है, जो हमारे शरीर की रक्त वाहिकाओं को स्वस्थ रखने और ब्लड के प्रभाव को सही करने में मदद करता है। एक शोध के अनुसार मोटे लोगों में उच्च रक्तचाप को नियंत्रण करने में तरबूज का सेवन सफल हुआ है। रोजाना एक गिलास तरबूज का जूस पीकर आप अपने हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर नौ, तरबूज का जूस पीने से त्वचा जवान रहती है। बुढ़ापे के आते ही हर किसी की त्वचा झुर्रियों और काले सफ़ेद बिंदुओं से ग्रसित होने लगती है, लेकिन आज के समय में ज़्यादा सोचने के कारण जवानी में ही प्रभाव पड़ने लगा है। इसलिए अगर आप अपनी त्वचा के कसाव को बरकरार रखना चाहते हैं तो तरबूज का सेवन करें, क्योंकि इसमें पानी की अधिकता और कैरोटेनॉइड्स एवं फ्लेवनॉइड्स नामक तत्व होते हैं तो त्वचा को कसने में मदद करते हैं। और लास्ट है नंबर दस, मांसपेशियों में मददगार। तरबूज में पोटेशियम अच्छी मात्रा में होता है, जो शरीर में नर्वस सिस्टम और मांसपेशियों की सेहत के लिए ज़रूरी है। इसके सेवन से मांसपेशियों से जुड़ी समस्याओं से बचा जा सकता है। साथ ही तरबूज और तरबूज का रस मांसपेशियों के दर्द को कम करने में मदद करता है। और दोस्तों, अब हम साथ ही तरबूज खाने के नुकसान भी जान लेते हैं। ज़्यादा मात्रा में तरबूज खाने से मांसपेशियों, नसों में परेशानी हो सकती है। तरबूज खाने के बाद लगभग आधे से एक घंटे तक आपको पानी नहीं पीना चाहिए। ज़्यादा तरबूज खाने से दस्त, उल्टी, गैस आदि परेशानियां हो सकती हैं। ज़्यादा तरबूज खाने से पुरुषों में नपुंसकता आदि परेशानियां हो सकती हैं। तरबूज में पोटेशियम होता है और इसे ज़्यादा खाने से दिल की बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। तरबूज में चीनी पाई जाती है, जिससे यह शरीर में शुगर के लेवल को बढ़ाता है, इसलिए डायबिटीज़ के मरीजों को तरबूज नहीं खाना चाहिए। गर्भवती महिला को ज़्यादा मात्रा में तरबूज नहीं खाना चाहिए, क्योंकि यह खून में शुगर लेवल को बढ़ा देता है, जिससे गर्भवती महिला को डायबिटीज़ हो सकती है।
दमे के मरीजों को तरबूज खाने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.